अब हम फोरेंसिक बैलिस्टिक में टाइप्स ऑफ Bullet देखते हैं। तो एटिपिकल Bullet को हम देखेंगे। तो सबसे पहले है tandem bullet या फिर piggyback bullet. ये Bullet क्या होती है, जनरली कोई लंबे टाइम तक यदि गन को यूज़ नहीं करता तो जब हम पहली फायरिंग करते हैं तो Bullet बाहर नहीं आती, सेकंड फायरिंग करते हैं तो दो Bullet जो होती है वो एक साथ बाहर आ जाती है, इसके बाद तो मजल एंड से बाहर आ जाती है। इस तरह की Bullet को क्या कहा जाता है, tandem bullet कहा जाता है। तो ये देखा जाता है ओल्ड अनयूज गन में one bullet follow other bullet, two bullet come out from muzzle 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 end. आगे अगर अपन बात करें dum dum bullet या फिर मशरूमिंग Bullet, ये क्या होती है, ये Bullet जैकेट से कवर नहीं होती है या फिर सेमी जैकेट से कवर होती है। आगे बात की जाए ये क्या होती है, ये Bullet जो होती है जनरली इसमें ये गेपिंग होती है ये तो जनरली जब ये टारगेट से टकराती है तो ये मशरूम फैल जाती है। तो इससे क्या फ़ायदा होगा, इससे मोर डैमेज होता है और लार्ज होल प्रोड्यूस होता है। तो ये एक्सपांड करती है टारगेट साइड पे मशरूम लाइक, इसीलिए तो इसे मशरूमिंग Bullet कहा जाता है। तो अपने dum dum bullet. आगे अगर अपन बात करें tracer bullet, ट्रेसर नाम से ही पता लग रहा है कि इसको अपन किधर गई है इसको अपन ट्रेस कर सकते हैं। तो क्या लिखा लिखा है, Bullet जो होती है वो ग्लो करती है एयर में, ग्लो करती है एयर में बेन फायर। तो tracing the path of bullet possible, हम पता लगा सकते हैं किस पाथ से गई है। आगे अगर अपन बात करें फ्रेजाइल fragmented bullet या फिर इसे बोला जाता है frangible bullet. ये क्या होती है, ये Bullet जो होती है अपने टारगेट से टकराती है और फ्रेगमेंट में डिवाइड हो जाती है। तो bullet get fragmented on impact made up of, ये Bullet किससे बनी होती है, आयरन या फिर लेड या फिर कॉपर से बनी हुई होती है, जिसे फ्रेंजेबल या फिर fragmented bullet कहा जाता है। आगे अगर अपन अपन बात करें tumbling bullet, ये क्या होता है, tumbling bullet जो होती है ये रोटेट करती है। कहाँ रोटेट करती है, एंड टू एंड रोटेट करती है। तो जैसे अगर किसी ने फायरिंग करी तो ये Bullet जो होती है अपने इसमें घूमने लग जाती है, तो इसे क्या बोला जाता है, tumbling bullet कहा जाता है। अब है yawning bullet, ये क्या होती है कि ये Bullet बस ये सीधा दिख रहा है अपने को, जब ये जा रही है तो इर्रेगुलर पाथ को ये फॉलो कर रही है, तो bullet travel in irregular fashion, तो इसे बोला जाता है yawning bullet. आगे बात की जाए poisoned bullet, तो नाम से ही पता लगा कि कुछ ना कुछ पॉइजन होगा। तो Bullet में होते हैं कुरारे, रेसिन या फिर एफ्लाटॉक्सिन। आगे अगर अपन बात करें नॉन टॉक्सिन या फिर green bullet, तो ये लेड फ्री Bullet को अपन green bullet या फिर non-toxic bullet कहा जाता है। आगे अगर अपन बात करें plastic bullet या फिर बेटोन राउंड, ये क्या होता है, नाम से ही दिख रहा है plastic bullet, ये पॉलीविनाइल क्लोराइड, तो पीवीसी से बनी हुई होती है। ये फेटल हो सकती है यदि हमने हिट करा नियर से। आगे अगर अपन बात करें फेटल हो सकती है, डेथ हो सकती है यदि अपन ने हिट करा है नियर से। आगे आ जाएगा अपना सोविन souvenir bullet, तो ये जो जो souvenir bullet होती है वह Bullet जो होती है वो रिटर्न रह जाती है, कहाँ? इनसाइड द बॉडी. तो बॉडी के अंदर ही ये रह जाती है लंबे टाइम तक, तो इसे बोला जाता है souvenir bullet. तो ये क्या करती है कि जनरली जब वह बॉडी में रिटेन रह जाती है तो ये डेंस फाइबरस इसकी कवरिंग हो जाती है उसके अराउंड, टिश्यू के चारों ओर, मतलब जो गन Bullet होती है उसके चारों ओर टिश्यू की कवरिंग हो जाती है, इस हो जाती है। आगे बात की जाएंगे कि यहाँ से क्या होता है कि लेड का धीरे धीरे एब्जॉर्प्शन होता है बॉडी में Bullet से, तो उससे क्या हो सकता है, क्रोनिक लेड पॉइजनिंग हो सकती है। आगे अगर अपन बात करें ricochet bullet, ricochet bullet एक इम्पोर्टेंट Bullet है। ये क्या होता है कि जब Bullet की फायरिंग करी जाती है तो वह पर्सन से, बॉडी से टकराने के पहले ही आ, किसी दूसरे ऑब्जेक्ट को हिट करती है, उसके बाद फिर वो बॉडी के अंदर चली जाती है। तो किसी ने फायरिंग करी, पहले किसी बॉल से, ऑब्जेक्ट से पहले वो उसमें स्ट्राइक करेगी, उसके बाद फिर बॉडी में एंटर कर जाएगी। तो ricochet bullet क्या होती है, a bullet one which before striking the victim strike some intervening object first, after ricochet, ricochet करने के बाद ये हिट करती है विक्टिम को। तो इसका पाथ ऑफ रिकोचेट जो होता है कंप्लीटली अनएक्सप्लेन हो सकता है, अनएक्सप्लेन होता है कि किस पाथ से जाएगी, किससे टकराएगी, ये कंप्लीटली अनएक्सप्लेन है। आगे अगर अपन बात करें कॉजेस, क्या कॉजेस हो सकता है, इसके कॉज हो सकते हैं यदि अपन ने इंफीरियर फायर आर्म यूज़ किया है या फिर लो वेलोसिटी में Bullet है तो उस उस समय में रिकोचेट करती है। आगे अगर अपन बात करें वुंड की फाइंडिंग अपन देख लेते हैं, तो एक्सटर्नल रिकोचेट में क्या होगा, मतलब बाहर अगर टकराई है तो इसे एक्सटर्नल रिकोचेट बोलते हैं। तो Bullet में डिफॉर्म, आगे लिखा हैगा कि जो एंट्रेंस वुंड होगा तो जनरली एंट्रेंस वुंड अब वहाँ बिल्कुल रेगुलर जो अपन ने पढ़ा था ना राइफलिंग गन में, राइफलिंग वुंड की बिल्कुल इतने मीटर पे इस तरह की इंजरी, इतने पे इस तरह की, तो ऐसा कुछ इसमें नहीं मिलेगा। तो एंट्रेंस वुंड जो होगा वह इरेगुलर हो गई उसकी मार्जिन और लार्ज वुंड बनेगा। आगे बात की जाए एवरेजन कॉलर इसमें अब्सेंट होगी क्योंकि Bullet ने लॉस कर दिया उसका स्पिन मूवमेंट, तो ना ही अब्रेजन कॉलर मिलेगी, तो ना ही अपने को ब्लेकनिंग, बर्निंग, वर्निंग, टेटूइंग कुछ भी सीन नहीं होगी क्योंकि वो पहले ही टकरा चुकी है। तो इस तरह की चीज़ें अपने को बिल्कुल सीन नहीं होगी। आगे अगर अपन बात करें तो डिपेंडिंग ऑफ सरफेस, तो डिपेंडिंग ऑन सरफेस, जैसे कि अगर Bullet है उस पर अपने को पेंट मिल रहा है तो अपन बता सकते हैं paint may be found adhering to the bullet, ये अपने पर मिल सकता है। तो इससे अपने को पता लगेगा कि रिकोचेट है, Bullet है, उसके बाद वह अंदर गई है। और इस तरह की किसी कोई चीज़ blackening, burning, tattooing, abrasion collar ये नहीं मिलेगी। एंट्रेंस वुंड इरेगुलर होगा और लार्ज होगा और डिफॉर्म होगा। ये एक्सटर्नल रिकोचेट है। अब क्या होता है कि जो बॉडी के अंदर भी रिकोचेट हो सकती है। स्कल के अंदर, जैसे अगर स्कल के अंदर अपनी Bullet गई है तो वह पहले किसी सरफेस से टकराई, उसके बाद उसकी वेलोसिटी कम हुई तो वो बाहर नहीं गई, अंदर ही रिकोचेट कर लिया, इधर आ गई, है ना। तो क्या लिखा है, after passing the brain no velocity left in the bullet to penetrate the skull. तो इन जो इनर टेबल होती है वहाँ से ये रिकोचेट होती है और प्रोड्यूस करती है सेकंड ट्रैक। अब जो है ricochet from for second time, मान लो एक बार और रिकोचेट हुई तो वो प्रोड्यूस करती है थर्ड ट्रैक। तो ये हमने कंप्लीट करा डिफरेंट तरह के Bullet. Thank you.